जौला मुखी उपमंडल पुलिस ने निर्मबर मां में कॉफिट नेमों की अभेलनाब मास्ट नर लगाने पर 316 चलान किये और 53,700 रुपए का जुर्माना बसूला इसके साथ यातायात नेमों की अभेलनाबर पुलिस ने 2003 चलान किये और 2,700,000 रुपए जुर्माना बसूला डियस पी जौला मुखी तिलकराज ने जानकारी देते हुए बताया कि सरकार के दिशनेजेशों का पालन करें उन्होंने बताया कि जौला मुखी के दुकानदार भी अपने कॉबिट टेस्ट करवाएं क्योंकि वे ज्यादा लोगों के संपर्क में आते हैं और अपने दुकानों के बाहर दोबारा गोले लगाएं ताकि शोशल डिस्टेंस का पालन होता रहे इसके साथ ही दुकान में मास्क लगाएं, गलब्स पहनें और सनिटाइजर का भी प्रोग निमित करें ताकि महामारी से बचा जा सके DSP तेलगराज ने बताया कि जोलम की उपमंडल में करोना के केस कम है लिकिन ये लापरवाही से बढ़ सकते हैं इसलिए एतियात बरते और निमो के सकती से पालन करें इसके साथ ही शादी ब्या का सीजन चल रहा है ऐसे में सरकार के निर्देशों के अंसार केबल 50 लोग ही दोनों पक्षों बग केटरिंग स्टाफ के साथ शादी में शामिल हो सकते हैं अगर शादी में निमो की अभिलना की जाती है तो शादी आयोज़क के खिलाफ जिसके तहत 5,000 जुर्माना और 8 दिन के जेल भी हो सकती है इसलिए सभी इलाकावासी इस संबेदन शिल्द्स में में एतियात बदतें घर में रहें और सुरक्षित रहें पिछली मिन्ने जो हमारे मास्क को लेकर चलानों जो लोग COVID-19 की ड्रेक्शन ज़न का पालन नहीं कर रहे हैं मास्क नहीं लगा रहे हैं उनके हमने पिछली मिन्ने में नॉम्बर माँ में 316 चलान की हैं और इन चलानों के तेहत हमने 53,700 रुपे फाइन बसूल किया है और इसके साथ ही जो ट्रैफिक की वाइलेशन्स करते हैं उनके हमने दो हजार तीन चलान किये हैं और दो लाख स्ततर हजार अरपेगा फाइन हमने बसूल किया है और इसके लावा सरकार के बड़े सक्त निर्देश हैं और जरूरी भी है कि हर व्यक्ति जो दुकानदार हैं हमारे बजार के वो अपना भी टेस्क करवाएं क्योंकि ज़्यादा लोगों के संपर्क में आते हैं डेली और अपने दुकान के आगे वो गोले बनाएं जैसे हमने पहले बन बनाए थे ताकि सोशल डिस्टेंसिंग मेंडेन रहे मास्क लगा के रखें और गलवजी पहने ताकि अपने आपको सेफ कर सकें और इसके साथ जैसे की आज को शादियों का सीजन है तो हमारे एरिया में भी जैसे अभी तक तो ज़्यादा केसरी नहीं है ठैंगो लेकिन ये बढ़ सकते हैं लोगों के अपनी लापरवाही के कार्म तो शादियों के सीजन में जैसे सरकार की जो गोर्मेंटर्स माचल परदेश की जो डारेक्शन्स हैं कोई भी शादी में 50 से ज्यादा लोग नहीं होंगे और ओवी इंक्लूडिंग केटरिंग स्टाफ दोनों पक्षों को मिलाकर और केटरिंग स्टाफ को मिलाकर पचास से ज्यादा लोग नहीं होंगे, अगर इस से ज्यादा लोग होंगे, तो जो उसका और्गनाइजर है, जो शादी का, जिसके घर में शादी हो रही है, उसके एक लाफ क्यानुनी कारवाई की जाएगी, पांच जार तक का रुपे तक का चलाना हो सकता है, और उसको प्रकोशन से बर्टेंग, दाने बादा